इंडिया वसेस इंग्लेंड के बीच में जो वर्ल कप का सेमी फाइनल होगा इसका में सुड़ में इंडेटर आनलेसिस करेंगे स्वागत आपका पर्फेक्ट लाइन अप्लिकेशन पर यहां पर एक पेंटर से मैच का पूरा आनलेसिस कर सकते हैं देखो इंडिया वसेस इंग्लेंड यहां पर दोनों की दोनों मजबूटी में हैं तो इस मैच की जो टीम बनेगी बैलेंस बनेगी और यह जो फाइनल टीम है यह आपको मिलेगी पर्फेक्ट लाइन अप अप्लिकेशन पर जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्षन दोनों जगा पर मिलेगा तो चले हम इस अनलेसिस को स्टार्ट करते हैं फिडियो को लाइक करके स्टार्ट करना चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को आपको सब्सक्राइब जरू कर देना है तो दीखिए मैच होगा कहां पे तो हम इस मैच की वेनियो एंड पिछ पर चलते है जो मैच होगा एडलेड वोल पे तो क्या सीन होता है स्पीच का देखो यहाँ पर आपको न्यूट्रल पिज दिखाई देगे यहाँ पर बैट्समर्स वर बॉलर्स दोनों को एक्वल सपोर्ट होता है अगर आप बैटिंग बॉलिंग का रिशु दिखो गई त यहाँ पर थोड़ी से इंपोर्टन्ट होती है पर आपको फोकस बनाए रहा है अगर हम यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट और चेजिंग का देखो यहाँ पर सेम आपको दिखाई देखा 50-50 यानि बैटिंग फर्स्ट और चेजिंग इतनी माहिन नहीं रखती टीम कैसा खेल यह यहाँ पर ज्यादा इंपोर्टन्ट होता है तो देखो यहाँ पर इंडिया पहले भी इस वेन्यू पर खेल चुकी है और हम टॉप प्लेर्स देखेंगे जब इंडिया यहाँ पर खेली थी तो देखो विराट खुली का यहाँ पर 84 fantasy points का आवरेज है केल्राउड का 73 fantasy points का आवरेज है सुर्य कुमार यादों का 44 fantasy points का आवरेज है तो यह जो टीन प्लेयर है इनके उपर आपको नजर रखने है ठीक है हम यहाँ पर बॉलिंग से भी टॉप प्लेर देख लेते तो देखो हर्दीक पंड्या का यहाँ पर 58 fantasy points का आवरेज है इस वेन्यू पर पाकिस्तान श्युट की मिच में एक मैच होः ता क्या होता इसमें देखो यहाँ पर जो बंगलादीश के टीम थो ईहां पर सब्मेंटेट के सब्सवाइन तेहा ता ऑम्येटे खेसें पर आपकिस्ताने चेज़ डवा था तो पाकिस्तान फैश मैस को जीख गई थल्zyka थी 158 का टार्गेट उनको मिला था और सौथ अफरीका सिर्फ 145 रन बना पाई आठ विकेट की नुक्सान पर इस मैच में थोड़ा सा बैसमान्स इंपोर्टन थे और अगर हम यहां पर उससे पहली की मैच देखे तो अस्ट्रेलिया उसस अफगानिस्टान के बिच में एक मैच ह मैच दरपाईती तो देखो आपर बंद रहा है ऊस्केमानिस बिच मानग होजा अगर पर त्यूं हेज इस इसका इंडिया का यहाँ पर इंडिया की तरफ से आप देखोगी तो रोई शर्मा ओपन करेंगी केल राहूल के साथ वंडव नाएंगी विराट कोली जो मिडल ओडर ही उसमें सुर्यकुमार यादव उसके बाद देखो और इशब पंत और दिनेशकार्ति की इन दोनों में स अप्शन्स देखोगे तो देखो अक्षर पतेल रविचंद्र अर्श्मीन भूने शुर्कुमार भूमाश्यमी अर्षदीप सिंग और हर्दीप पंड्या इंडिया की तरफ से पॉलिंग ओप्शन्स होने वाले हैं अब हम इंपोर्टन प्लेयर देख लेते इंडिया की त सुरिकुमार तो यह तीनों आपके टीम में होने चाहिए अगर आप इंग्लंड की थोड़ी से टेंस्टीम मना रहे हो तो आप इन तीनों में से कोई दो ले सकते हो पर इस शर्मा का रेसेंट परम इतना अच्छा नहीं है लेकिन बड़े मैच के प्लेयर किसी भी मैच में भड़ा स्कोर कर सकते हैं और अगर यह खेल गए तो यहाप पर आपको एक तरफ जिताएंगी भी नहीं तो हरा भी सकते हैं तो अगर आप देखोगे हमने इंडिया की इंपोर्टन प्लेयर भी देख लेए आप पर अब हम इंग्लंड की तरफ चलते हैं इंग्लंड की उसके बाद लियाम लिंग्स्टन मोहिन अली सैम करन क्रिस्टोप्स उसके बाद आप और नीचे चलो तो यहाप पर आदिल रशीद और मार्कूर्ट इनकी तरफ से बॉलिंग ऑप्शन होने वाले इंपोर्टन बॉल्ड ब्रेक लेते हैं यहापर इंपोर्टन रहेंगे उ बेटिंग में जॉस बटलर एलेक से बेंस्टोप्स तीनों इंपोर्टन रहेंगे आपके लिए देखो एलेक से का फॉम अच्छा है दोनों मैंचेज इनों ने परफॉम किया लेकिन टीम्स इतनी खास नहीं थी इंडिया के सामने कैस्या करेंगे देखना पड़ेगा जॉ और अगर आप पर इंगलंड ही तरफ से देखोगे तो साम करन और मार कूड के चांसे रहेंगे तरी सोग भी यहाँ पर देख लेते अपनी तो देखो यहाँ पर जो हम टीम बनाएंगे ओ यहाँ पर पूरा एनलेसिस हमने पहले भी किया हुआ है और उस बेसिस पर में टीम मनाएंगे देखो यहाँ पर जो विकडिविंग सेक्शन है इसमें जॉज बटलर हमारे टीम में रहेंगे दिनेश कारती का है रिशब पन इन दोनों को आप ग्रैंड लिंग में टाय करना खास करके रिशब पन अगर कहलते तो उनका रिसंट आपको इतना अच्छा नहीं स्कूर बनाएं तो में इनको अपने टीम में अभी शामिल नहीं कर रहा हूँ और सेक्शन में जलते हैं यहाँ पर सैम करन बेन स्टोक्स उसके बाद यहाँ पर नीचे लियाम लिंग्स्टन और हर्दीक पंडाई चार आप्शन है आपके पास हमने चारों को लिया है बॉल जो रिसंट परफॉंस है उसको देखकर ही बनाइए यह अभी के लिए स्मॉल लिख्की टीम है लेकिन फाइनल टीम नहीं रहेगी हम इस चुम को पहले सेव कर लेते लेखो लेको यह टीम आपको दिख रही होगी तो फाइनल टीम नहीं है पाइनल टीम आपको में अच्छा गया है हार्दीक पंद आपको बैटिंग गॉलिंग दोनों से कॉंट्रिबूट करके देंगे बें स्टोक्स का भी वही हाल है अगर आप सेब जाना चाते हो तो बें स्टोक्स हर्दीक पंद आपके लिए बेस्ट ऑफिशन है सुरुकुमार यादो पे भरोसा ज आप पहली बार आए तो चानल को सब्सक्राइब जरू कर लेना है तो मिलते के लिए उड़े में तब तक के लिए खुश रही है तसकराते रही है